दोस्तों, आज मैं आपको saunf wala doodh peene ke fayde के बारे में बताऊंगा। साथ ही ये बताऊंगा कि saunf wala doodh तैयार कैसे किया जाता है। अभी दोस्तों मौसम गर्मी का शुरू हो चुका है और इन गर्मियों के मौसम में आपको saunf wala doodh जरूर पीना चाहिए, क्योंकि saunf की तासीर ठंडी होती है और ठंडी चीज अगर आप गर्मियों में कुछ लेते हैं तो वो आपके लिए फायदेमंद रहती है। और दोस्तों saunf wala doodh आपके लिए पीना इतना फायदेमंद रहता है जिनको जानकर आप हैरान रह जाएंगे। सिर्फ ये दूध पीकर आप अपने शरीर की 90% बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों saunf पोषक तत्वों का खजाना होती है। saunf के अंदर copper, magnesium, potassium, zinc, vitamin C, iron, selenium और मैग्नीशियम जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं जो शरीर की बहुत सी बीमारियों के इलाज के लिए आपकी हेल्प करते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं saunf वाले दूध पीने के बेहतरीन फायदों के बारे में। इसके बाद हम जानेंगे कि आप ये तैयार कैसे करें। दोस्तों आप रात को सोने से पहले saunf wala doodh पीते हैं तो आपको डाइजेशन से रिलेटेड जो भी समस्याएं हैं वो ठीक हो जाती हैं। आपका शरीर का जो डाइजेशन है वो अच्छे से काम करता है, जिसकी वजह से आपको कभी कब्ज नहीं होती। आपके शरीर के अंदर खाया पिया अच्छे से लगता है। और जब दोस्तों आपके शरीर में जो आप कुछ खा रहे हो वो अच्छे से लगेगा, डाइजेस्ट होगा, तो आपको कभी बीमारियां होंगी ही नहीं। अगर आपको बीमारियां हैं तो वो भी धीरे धीरे ठीक होने लगेंगी, क्योंकि हमारे शरीर के अंदर 80 से 90% बीमारियां सिर्फ पेट की वजह से होती हैं। और पेट की दिक्कत कब होती है? जब हमें डाइजेशन की प्रॉब्लम हो। तो इसमें saunf आपके लिए बहुत फायदेमंद रहती है। आप saunf ka doodh अगर दिन में 2 बार ले लेते हैं तो ऐसा करने से आपको डाइजेशन की कोई भी प्रॉब्लम हो वो जड़ से ठीक हो जाती है और आप एक स्वस्थ जिंदगी व्यतीत कर पाते हैं। दोस्तों अगर आपको पेट से संबंधित समस्याएं रहती हैं, आपको एसिडिटी होती है, गैस बनती है, अपच की समस्या है या पेट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, तो उसके अंदर भी जो saunf ka doodh है वो पीना बेहद फायदेमंद रहता है। दोस्तों अगर आपकी आंखों के ऊपर चश्मे लगे हैं, आप अपनी आंखों की रोशनी बढ़ाना चाहते हैं और आप अपने चश्मों को हटाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी saunf wala doodh रात को पीना आपके लिए बहुत फायदेमंद होता है। ऐसा करने से आपकी आंखों की रोशनी बढ़ने लग और कुछ ही महीनों के इसके इस्तेमाल से आपकी जो चश्मा है वो भी हट सकता है। तो अगर आपकी आंखें कमजोर है, आप अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल जरूर करें। दोस्तों जिन लोगों को कोलेस्ट्रॉल की समस्या रहती है उनके लिए saunf wala doodh पीना बहुत फायदेमंद रहता है। ऐसा करने से उनका जो कोलेस्ट्रॉल लेवल है वो नियमित रहता है। दोस्तों जिन लोगों को बीपी की समस्या रहती है उनके लिए भी saunf wala doodh पीना बहुत फायदेमंद रहता है। ऐसा करके वो अपने बीपी को नेचुरल तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, किसी मेडिसिन लेने की जरूरत उनको नहीं पड़ेगी। दोस्तों जिन लोगों को अर्थराइटिस है या जोड़ों में दर्द की समस्या रहती है, बाय गठिया है, उन लोगों के लिए भी saunf wala doodh बहुत फायदेमंद रहता है। ऐसे में अगर जोड़ों के दर्द वाला व्यक्ति लगातार रात को सोते समय saunf wala doodh पी लेता है तो ऐसा करने से उसके जो जोड़ों के दर्द है उसमें इंस्टेंट आराम देखने को मिलता है। कुछ ही दिनों में बिना दवाइयों के वो अपने अर्थराइटिस को, बैग गठिया, जोड़ों के दर्द से छुटकारा पा सकता है।
तो दोस्तों ये तो इसके फ़ायदों की बात थी, इसके फ़ायदे बहुत हैं, हमने थोड़े से ही बताए हैं। अगर आप जानना चाहते हैं एक पूरी वीडियो हम इसके ऊपर बनाएं, अगर आप ऐसा चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर हमें इस वीडियो पर 5000 लाइक मिलते हैं तो हम वो वीडियो ज़रूर बनाएंगे जिसमें हम पूरा बताएंगे आप लोगों को कि क्या-क्या फ़ायदे होते हैं अगर आप saunf ka doodh पीते हैं। तो उसके लिए लाइक ज़रूर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इसका हम सेकेंड पार्ट आपके लिए लेकर आएँ। तो चलिए अब जान लेते हैं कि आपने saunf wala doodh बनाना कैसे है। दोस्तों saunf wala doodh बनाने के लिए आपने एक गिलास दूध के अंदर एक चम्मच saunf डाल देनी है और उसको अच्छे तरीके से उबालना है। अब इसके अंदर हमने क्या करना है, चीनी नहीं डालनी है। आपने इस बात का ध्यान रखना है कि चीनी जो है वो आपके शरीर के लिए अच्छी नहीं होती। तो आप इसके अंदर क्या करें, सट्टा मिश्री ले लें, जो धागे वाली बड़ी मिश्री आती है ना, वो लेकर उसको बारीक पीस लें और दूध के अंदर मिला दें और इसको तब तक उबालें दूध को जब तक ये दूध एक गिलास था वो आपका आधा गिलास न रह जाए। अब आपका जो दूध है वो बनकर तैयार है saunf वाला। आपने क्या करना है, इसको हल्का गुनगुना होने तक ठंडा होने देना है। जब ये पीने लायक गुनगुना हो जाए, आपने रात को सोते समय इसको पी लेना है। बस आपने ऐसा करना है। ऐसा करके आप अपने शरीर की हजारों बीमारियों से छुटकारा पा लेंगे। आपके शरीर की इम्यूनिटी बढ़ने लगेगी और आपका शरीर निरोगी हो जाएगा, रोग आपके शरीर से दूर भागने लगेंगे। आपको नींद अच्छी आएगी। अगर आपको इंसोमेनिया की प्रॉब्लम है तो वो ठीक हो जाएगी, आपका डाइजेशन इससे ठीक होगा, बीपी कंट्रोल में रहेगा, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहेगा, हार्ट पेशेंट्स के लिए बहुत फायदेमंद रहता है, जोड़ों का दर्द है वो ठीक होगा, कब्ज रहती है वो ठीक होगी। तो दोस्तों यानी कुल मिलाकर कहें तो हजारों बीमारियों की एक दवा है saunf wala doodh. तो एक बार इसका इस्तेमाल करके ज़रूर देखें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी इसके बारे में बताएं। वीडियो को लाइक करें, 5000 लाइक पर इसका सेकंड पार्ट हम आपके लिए लेकर आएंगे, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। जितना जल्दी 5000 लाइक आएगा उतना जल्दी हम आपके लिए वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे आने वाली वीडियोज़ को देखने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन को ज़रूर दबाएं ताकि आप तक हमारी आने वाली भविष्य की सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बिना किसी रुकावट के आता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।